धन तेरिस के दिन आपको अपने घर में पांच चीजे जुरूर लेकर आनी हैं इनसे आपके घर में समरिद्धी वड़ेगी धन की गमी नहीं होगी पहला धनिया आपको सूखा धनिया लाना है और ये धनिया आपको मातलक्षमी को चड़ाना है दूसरी चीज है जाड़ू इस दिन नया जाड़ू लेकर आए और दिपावली पर आप इसकी पूजा करें उसके बाद घर में सफाई के लिए इसको प्रियोग करें तीसरी चीज है पित्तल इस दिन घर में बरतन लाना अती सुब होता है लेकिन यदि आप पित्तल का कोई बरतन लेकर आते हैं तो ज़्यादा सुमाना जाता है अपनी जुरत के इसाब से आप अलुमूनियम या स्टील का बरतन भी ला सकते हैं लेकिन प्रियास करें कि पित्तल का कोई छोटा सा बरतन जुरूर लेकर आए चोथी चीज है चांदी यदि आपकी जेब अलाव करती है तो आप कोई चांदी की चीज जुरूर लेकर आए और पांचमी चीज है मा लक्षमी के पद चिने लगाने से इनकी पूजा आउसे कर ले और दिपावली के दिन भी इसकी पूजा आउसे करे और मा लक्षमी से पराथना करे कि वो आपके घर में विदिवान रहे शितीर रहे और आपके घर के बंडार हमेशा भरे रहे अगर आप अपनी कुंडली का विशलेशन करवाना चाहते हैं तो अपनी डेट वर्थ, टाइम, जगह, वट्सप जुरूर कर दे ऐसे और विडियो लेकर आऊँगा मैं आपके लिए सब्सक्राइब कर ले तो पिरे दर्श को जय बहर हुआ बाटे